हेलो दोस्तों, मैं आरिफ और ये आपका YouTube channel political academic studies. So आज मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ वो है आपका PoliticalScience का जीई पेपर, यानी कि भारतीय संविधान का परिचय and introduction to Indian constitution. ये जो पेपर है आपका Introduction to Indian Constitution, ये पेपर आपका जी पेपर है और ये सेकेंड सेमेस्टर का एग्जाम, सेकेंड सेमेस्टर का आपका पेपर है जिसका आपका एग्जाम भी होगा। और ये PoliticalScience का जीई पेपर है और ये सभी पाठ्यक्रम जो कि बीए ऑनर्स PoliticalScience को छोड़कर, ठीक है, ये बहुत कॉमन पेपर है, ये ऑल यूजी कोर्सेज के लिए पेपर है। जिस भी स्टूडेंट ने ऑल यूजी कोर्सेज के अंदर, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस, चाहे वो बीए प्रोग्राम हो या ऑनर्स कोर्स हो, सिर्फ बीए ऑनर्स PoliticalScience को छोड़कर ये सभी कोर्सेज के ऊपर एप्लीकेबल है। जिन भी स्टूडेंट के पास ये पेपर है वो इस पेपर को देख सकता है। तो आइए इस पेपर को शुरू करने से पहले जो है, जिसने मेरा YouTube channel subscribe नहीं किया वो मेरा YouTube channel subscribe कर ले, लाइक करे और वीडियो पसंद आती हो तो अपने दोस्तों में शेयर करे। तो ये जो आपका पेपर है, ये पेपर आपका जी पेपर है और इस पेपर के बारे में मैं पूरा सिलेबस आपके सामने डिस्कस करूंगा, क्या क्या आपका सिलेबस है, और आगे इसकी वीडियोस भी मैं आपको पर चैप्टर वाइज, पर यूनिट वाइज इसकी बताऊंगा। तो सबसे पहले आज जो डिस्कस करते हैं वो करते हैं इसका सिलेबस। सो ये 4 क्रेडिट का सेकेंड सेमेस्टर का कोर्स है, भारतीय संविधान का परिचय, introduction to the Indian government. So इसका जो सिलेबस है वो पहले मैं इंग्लिश में बताऊंगा, फिर उसको प्रॉपरली हिंदी में भी करके बताऊंगा। तो ये जी पेपर है आपका PoliticalScience का introduction to the Indian constitution. तो जैसे कि इसमें देखेंगे आपके 5 या 6 यूनिट दी हुई है, तो इसमें सभी की सभी यूनिट्स आने वाली है। तो सबसे पहले अगर ये जी का 2 पेपर है, जी का फर्स्ट पेपर जो है आपने फर्स्ट सेमेस्टर में दे दिया है, ये जी का सेकंड पेपर है जो कि आपको सेकंड सेमेस्टर में अब देना है, जो कि 18 तारीख से अभी क्लासेस भी स्टार्ट हो रही है। तो इसकी जो फर्स्ट यूनिट है वो constitutional antecedent and the making of the Indian constitution, first unit रहेगी, जिसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशन की पृष्ठभूमि क्या है और इसको बनाने में ये संविधान के जो संविधान है उसका जो निर्माण है वो किस प्रकार से हुआ, मेकिंग किस तरह बनाया गया। सेकंड यूनिट जो है इसकी वो बेसिकली है basic features of the Indian constitution, भारतीय संविधान के अंदर क्या क्या विशेषताएं हैं, उसकी विशेषताओं के बारे में, उसके फीचर्स के बारे में, उसके बारे में इसमें बताया गया है। थर्ड यूनिट जो है वो है फंडामेंटल राइट्स। थर्ड यूनिट में फंडामेंटल राइट्स के बारे में, यानी कि मौलिक अधिकार कौन कौन से हैं, जैसे कि 6 मौलिक अधिकार है, 6 के 6 के बारे में पूरे डिस्क्राइबली इसमें बताया जाएगा। उसके बाद है यूनिट 4। यूनिट 4 जो है वो obligation of the state and the duties of the citizens. तो इसमें जो है ऑब्लिगेशन की बात की गई स्टेट्स की, एंड सेकंड है ड्यूटीज ऑफ the citizens, यानी कि मौलिक कर्तव्य कौन कौन से हैं। फिफ्थ यूनिट जो है वो हो गया आपकी organisation of the constitutional governance, ठीक है, जिसके अंदर लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। और जो लास्ट यूनिट है वो है यूनिट 6, जिसमें कि centre state relation and decentralisation. Centre state relation यानी कि केंद्र राज्य के जो संबंध है, संघ व राज्य के जो संबंध है, और डिसेंट्रलाइजेशन के बारे में बताया गया है। तो ये कुल मिला के जो है 6 यूनिट आने वाली है और इन 6 यूनिट को अब मैं आपको बिल्कुल प्रॉपरली हिंदी में बता देता हूँ कि ये क्या क्या रहेंगी। जो फर्स्ट यूनिट है, फर्स्ट यूनिट आपकी संवैधानिक पृष्ठभूमि है। संवैधानिक पृष्ठभूमि का मतलब है कि संविधान की क्या क्या पृष्ठभूमि रही है उसको लेकर। दूसरा है कि भारतीय संविधान का निर्माण, तो भारतीय संविधान के निर्माण किस प्रकार से हुआ, किस दिन से लेकर किस दिन तक संविधान लिखा गया और उसका पूरा प्रोसेस क्या था, इसको इसमें निर्माण में बताया जाएगा। सेकंड जो यूनिट है वो है भारतीय संविधान की आधारभूत तत्व। तो भारतीय संविधान के अंदर ऐसे कौन कौन से तत्व है, ठीक है, जैसे प्रेम्बल हो गया, जो भी जितने भी तत्व है, भारतीय संविधान जो है विश्व का सबसे बड़ा संविधान है, लिखित संविधान है, बहुत सारे ऐसे आधारभूत तत्व है और भी उनको डिस्क्राइब किया जाएगा। थर्ड यूनिट जो है वो है मूल अधिकार, यानी कि मूल अधिकार जिसको हम बोलते हैं फंडामेंटल राइट, जिस तरह की स्वतंत्रता का अधिकार है, समानता का अधिकार है, ठीक है, जीवन जीने का अधिकार है, ठीक है, शिक्षा का अधिकार, ये सभी जो है डिस्क्राइब किए गए हैं। फिर कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज है, फिर है धार्मिक स्वतंत्रता है, सांस्कृतिक अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो ये तमाम के तमाम अधिकार को हमें मूल अधिकार के अंदर, फंडामेंटल राइट्स के अंदर पढ़ना है। उसके बाद आते हैं यूनिट नंबर 4। तो यूनिट नंबर 4 यानी कि यूनिट 4 जो है वो है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को जो है directive principle of state policies बोला जाता है। इसमें आर्टिकल 36 to 51 तक इसमें दिया हुआ है कि किस किस प्रकार से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत होंगे और इनको किस तरीके से लागू किया जा सकता है। बहुत से क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि मूल अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंदर क्या अंतर है, तो क्या अंतर बताया जाएगा। तो वो सभी मैं आगे की जो वीडियो बनेगी जिसमें इस पेपर को मैं एलिबरेट करूंगा, उस पेपर में ये सभी चीजें बताई जाएंगी। इसके बाद है यूनिट नंबर 5। यूनिट नंबर 5 जो है वो है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्गेनाइजेशंस। तो उसमें 3 ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाती है। सबसे पहला जो है वो है प्रधानमंत्री, जिसको हम पीएम बोलते हैं, सेकंड संसद, ठीक है, थर्ड है न्यायपालिका, ठीक है। तो इन तीनों के बारे में भी फिर हम सेपरेट डिस्कस करेंगे अलग अलग वीडियो के अंदर। इसके बाद है यूनिट नंबर 6। तो यूनिट नंबर 6 जो है वो केंद्र राज्य संबंध, केंद्र और राज्य के बीच में किस प्रकार का जो संबंध है उसके बारे में, और विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण का मतलब होता है शक्तियों का बंटवारा, ठीक है, सेपरेशन ऑफ पावर्स, ठीक। ये जो पूरा पूरा आपका सिलेबस रहने वाला है, ये सिलेबस जो है आपका जी पेपर का सिलेबस है और ये सिलेबस में जो है सेपरेटली इसकी वीडियोस बनाऊंगा हर यूनिट वाइज, ठीक है। तो आप सभी जो है इस सिलेबस को अभी देख ले और ये जो बुक वगैरह है ये डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसमें से आपसे मिल जाएगी। सेपरेटली मैंने बुक डाउनलोड कैसे करनी है, जिनके पास हार्ड कॉपी नहीं है तो वो इजीली ये बुक को डाउनलोड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं रहेगा आपको। और दूसरा ये है कि इसमें आप जो है सेपरेटली वीडियो जो है आगे मैं डालूंगा, उसको देख सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो, तो आप अपने दोस्तों में इसको शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें, subscribe करें। Thank you.